हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge 40 Neo Android mobile phone में आप कभी भी आप कॉल करते हैं किसी को भी, तो call karne पे आपके फ़ोन की जो डिस्प्ले है ये ऑफ हो जाती है। तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम कभी भी किसी को कॉल करते हैं तो call karne पर है ना हमारे फ़ोन की display off हो जाती है। तो इस problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज आएगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, call karne पर फ़ोन की display off हो जाती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की problem सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे एक छोटा सा पेज ओपन होगा, ठीक है। इस पेज में आपको कोने में ये जो सर्कल के अंदर आई बटन दिखाई दे रहा है इसे आपको टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज ओपन होगा ऐप इन्फो का। इसमें आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक छोटा सा पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप कर देना है। तो आपका नीचे की साइड ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन का ये कॉलिंग का ऐप रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की जो call karne पर display off हो जा रही है ये problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना यह है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है उसे आपको टैप करना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपकी जो problem है call karne पर display off हो जाती है, problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब आपको यहाँ पे सबसे आखिरी प्रोसेस करना यह है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे आपको ये सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी जो problem है call karne पर display off होती है, ये problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपकी जो call karne पर display off ho jaati hai problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये problem सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये problem आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये problem आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी problem ये सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।